राजिस्थान की मुख्यमंद्री गहलोत का बयान देश में विधायकों की खरीद परोग का अनूठा मॉडल लेकर आए पीएम मोदी एवंशा यूपी की कई इलाकों में भारी बारिश का कहत लखनाओं में नौ लोगों की मौत जगा जगा जल जमाव की स्थिती कॉंग्रिस ने कहा मोदी की आलोशना पर माकपा नेता क्यों हो जाते नाराज सीम नितिश कुमार का बड़ा बयान कहा केंद्र में सत्ता में आने पर सभी पिछुडे राज्य को मिलेगा विशेश धर्जा जारखन के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने राजिपाल से मुलाकात कर निर्वाचन आयोग के फैसले पर ब्रह्म दूर करने का आग्रह किया 29 सितंबर को सपा के राष्टी आधिवेशर में होगा राष्टी अधक्ष का चुनाओ उत्राखन सरकार ने दिये प्रदेश भर में जरजर विद्यालेई भावनों को भस्त करने के आदेश बंगाल में मम्ता सरकार के खिलाफ जारी है भाजपा का हल्लावो कारेकरताओं पर हुए हमले को लेकर जाँच कमेटी गठित दिल्ली शराब घोटाले में एडी ने की 40 ठिकानों पर छापे मारी के जिवाल ने कहा परेशान किया जा रहा कोरोना ने फिर धीरे धीरे पकड़ी रफता एक्टिव मरीजों की संख्या भी हुई 46,000 के पार